नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका let's make learning English easy channel पे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज हम सीखेंगे 200 plus daily use English sentences with Hindi meaning. उसे समय लेने दो। Let him take time. उसे समय लेने दो। Let him take time. दबे पाँव चलो। Walk on the tiptoe. दबे पाँव चलो। Walk on the tiptoe. खाना लगा दो। Serve the food. खाना लगा दो। Serve the food. Please repeat after me. रोटियां बेल लो। Roll the chapatis. रोटियां बेल लो। Roll the chapatis. मेरे पीछे सारे sentence को आपको भी दोहराना है। आटा गूंथ लो। Knead the flour. आटा गूंथ लो। Knead the flour. एक बात याद रखेंगे कि आटा को यहाँ फ्लावर कह रहे हैं। अगर यहाँ पर गेहूं का आटा कहते तो हम वीट फ्लावर कहते हैं। रोटियाँ सेक लो। Bake the chapatis. रोटियाँ सेक लो। Bake the chapatis. रोटियाँ को english में चपातीस कहते हैं और सेकने को, चाहे वो किसी भी चीज़ को आप सेको, उसे आप english में बेक कहोगे। इसलिए यहाँ पर इस sentence को हम english में द चपातीस कहेंगे। शर्ट पहन लो। Wear the shirt. Shirt पहन लो। Wear the shirt. यहाँ पर अगर टी शर्ट कहना चाहें तो आप english में बोलेंगे wear the T shirt. Wear the T shirt. उसे गाली मत दो। Don't abuse him. उसे गाली मत दो। Don't abuse him. किसी को गाली अगर कोई दे रहा है तो उसे हम अब्यूजिंग करना कहते हैं। इस sentence को हम english में don't abuse him कहेंगे। उसे गाली मत दो। Don't abuse him. Don't abuse him. आप भी मेरे साथ इन sentence को रिपीट करें, प्रैक्टिस करें to learn it even more faster.
मुझे ठंड लग रही है। I am feeling cold. मुझे ठंड लग रही है। I am feeling cold. Now it's your turn to repeat after me. मुझे ठंड लग रही है। I am feeling cold. मुझे ठंड लग रही है। I am feeling cold. बारिश हो रही है। बारिश हो रही है। It's raining. It's raining. बारिश हो रही है को english में हम कहेंगे इट्स रेनिंग. आप भी मेरे साथ रिपीट करें। बारिश हो रही है। It's raining. बारिश हो रही है। It's raining. अगर आपको वीडियो स्लो लग रहा है तो आप इसकी स्पीड बढ़ा के इसे देख सकते हैं। मशीन चालू करो। Switch on the machine. Machine चालू करो। Switch on the machine. जब हम कहते हैं मशीन को चालू करने, ठीक है, तो हम कहेंगे स्विच ऑन द मशीन. अगर यहाँ पर लिखते हैं वॉशिंग मशीन तो हम क्या इसे english में कहते हैं switch on the washing machine. वहाँ हम स्पेसिफाई कर रहे हैं कि हम किस मशीन को चालू करना है। मशीन चलाओ। अब यहाँ चालू करना हम नहीं कह रहे हैं, हम यहाँ पर चलाओ कह रहे हैं, तो इसे english में कहेंगे ऑपरेट द मशीन. मशीन चलाओ, ऑपरेट द मशीन. सुबह हो गई। It's morning. सुबह हो गई। It's morning. इसी तरह से देखिए कितना इजी है। अगर दोपहर हो गई होता तो इसे हम कहते इट्स आफ्टरनून. It's afternoon. जूते उतार लो। मैंने वीडियोस में आपको बताया है कि उतारने के लिए हम ऑफ यूज़ करेंगे। सो यहाँ पर हम कहेंगे टेक ऑफ द शूज़. जूते उतार लो। Take off the shoes. जाकर सो जाओ। जाकर सो जाओ। अब इसे हम ब्रेक करते हैं। जाकर हम english में कहेंगे गो एंड स्लीप। सबको पता है सोने को हम english में स्लीप कहते हैं, तो यहाँ पर जाकर सो जाओ को english में गो एंड स्लीप कहेंगे। मैं मिलना चाहता हूँ। मैं मिलना चाहता हूँ। I want to meet. I want to meet. यहाँ मेरी इच्छा क्या है? मिलने की, तो इसे english में हम कहेंगे I want to meet.
मैं समझना चाहूँगा। समझने को english में अंडरस्टैंड कहते हैं, तो हम इसे english में कहेंगे I would like to understand. मैं समझना चाहूँगा। I would like to understand. फिर से एक बार मैं इसे रिपीट करती हूँ। मैं समझना चाहूँगा। I would like to understand. खाते वक्त अपना मुंह बंद करो। खाते वक्त अपना मुंह बंद करो। इसे english में कहेंगे close the mouth while eating. बंद को english में क्लोज कहते हैं, इसलिए हम इसे english में कहेंगे close the mouth while eating. खाते वक्त मुंह बंद रखो को और एक तरह से हम कह सकते हैं shut the mouth while eating. Shut the mouth while eating. दोनों ही बिल्कुल ही सही है, अपने कन्वीनियंट के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो। नाखून काटने वाला कहाँ गया, इसे भी दो तरीके से कह सकते हैं। और क्यों कहते हैं? क्योंकि नाखून काटने वाले को english में हम दो तरीके से कह सकते हैं, या तो नेल कटर कहे या नेल क्लिपर कहे। तो चलते हैं इसे english में क्या कहेंगे, where is the nail cutter, और we can say where is the nail clipper. Both are absolutely correct. सिर्फ नाखून काटने वाले को दो नाम से हम कह सकते हैं, नेल कटर, नेल क्लिपर। तुम क्या ढूंढ रहे हो? What are you looking for? तुम क्या ढूंढ रहे हो? What are you looking for? आपको मेरे साथ रिपीट करना है। तुम क्या ढूंढ रहे हो? What are you looking for? Simple है, आपको इसी तरह से english सीखनी है, रिपीट करके, प्रैक्टिस करके। आप चाहे तो वीडियो को स्लो और कर सकते हैं। मुझसे झूठ मत बोलो। Don't lie to me. मुझसे झूठ मत बोलो। Don't lie to me. झूठ को english में लाई कहते हैं। मत बोलो, don't. Don't lie to me. मुझसे झूठ मत बोलो। Don't lie to me. अभी का अभी इस टी शर्ट को उतार दो। जब हम कहते हैं अभी का अभी, तो उसके लिए english में वर्ड यूज़ होता है राइट अवे। अभी का अभी के लिए english में जो वर्ड यूज़ होता है वो है राइट अवे। सो इस sentence के लिए हम कहेंगे take off this T shirt right away. Since हम उतारने की बात कर रहे हैं तो उसको हम english में ऑफ यूज़ करेंगे। सो, इसका english होगा take off this T shirt right away. धूप में बाहर मत जाओ। Don't go out in the sun. Don't go out in the sun. धूप के लिए, जैसे सूर्य के लिए हम सन यूज़ करते हैं, तो धूप के लिए भी हम सन ही यूज़ करेंगे। जूते उतार दो, तो आपको तो पहले भी मैंने बताया कि उतारने के लिए हम ऑफ यूज़ करते हैं, राइट। जूते उतार दो तो english में होगा टेक ऑफ द शूज़। अगर हम कहते हैं जूते पहन लो तो कहते हैं पुट ऑन द शूज़। तो पहनने के लिए ऑन, उतारने के लिए ऑफ।
Thank you for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, अपने वैल्यूएबल फीडबैक को भी कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपके फीडबैक मुझे मोटिवेशन देते हैं रोज़ नए वीडियो बनाने के लिए। ये वीडियो मैंने थोड़ा स्लो बनाया है, इनफैक्ट काफ़ी स्लो बनाया है, ताकि आप अच्छे से प्रैक्टिस मेरे साथ कर सकें और वीडियो देखते देखते ही आपकी बहुत सारी प्रैक्टिस हो जाए। इन केस आपको इतनी स्लो वीडियो पसंद नहीं है तो आप इसे स्पीड बढ़ा के भी देख सकते हैं, पर एक चीज़ करना मत भूलिएगा, practice. Please keep on practicing.